जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका मेरा YouTube channel Kishan global studies पर। तो साथियों, हम लोग मुहावरा पढ़ रहे थे और मुहावरा में थ्योरी और कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी हुआ था, ठीक है साथियों, और कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बच गया था, ठीक है। तो बढ़ते हैं जो क्वेश्चन बच गए, बच गया था उस क्वेश्चन की ओर, ठीक है साथियों। आप वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। देखिए जो क्वेश्चन बचा हुआ था उस क्वेश्चन में जो पहला क्वेश्चन है वो क्या है। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है साथियों, नीम हकीम खतरे जान का अर्थ है। नीम हकीम खतरे का जान का अर्थ है, तो क्या है साथियों? ऑप्शन ए है अल्प ज्ञान हानिकारक होता है, ऑप्शन बी नीम के कड़वेपन का ज्ञान होना, ऑप्शन सी नीम का प्रयोग हकीम द्वारा करना, ऑप्शन डी उक्त में से कोई नहीं। साथियों अल्प ज्ञान हानिकारक होता है, ये जो है मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों। नीम हकीम खतरे का जान का जो अर्थ है साथियों मेरा क्या होगा, ए नंबर करेक्ट होगा, अल्प ज्ञान हानिकारक होता है, ए नंबर मेरा करेक्ट होगा, ठीक है साथियों। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट सवाल है, अक्ल पर पत्थर पड़ना मुहावरे का अर्थ है। ऑप्शन ए है साथियों मूर्ख बन जाता बन जाना, ऑप्शन बी है अपमानजनक बात कहना, ऑप्शन सी है बुद्धि भ्रष्ट होना, ऑप्शन डी है बेफिक्र होना। अक्ल पर पत्थर पड़ना मुहावरा का अर्थ है साथियों सी नंबर बुद्धि भ्रष्ट होना, सी है मेरा साथियों करेक्ट आंसर, ठीक है साथियों। आप अंत तक वीडियो जरूर देखिएगा, बहुत अच्छा पावरफुल क्वेश्चन है, ठीक है साथियों। झारखंड पुलिस में जो मुहावरा से रिलेटेड क्वेश्चन रहेगा साथियों, आपको ऐसे क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है, खिचड़ी पकाना मुहावरा का अर्थ है। ऑप्शन ए नंबर भाजन बनाना, ऑप्शन बी है चावल दाल मिलाकर बनाना, ऑप्शन सी है किसी षड्यंत्र की तैयारी करना, ऑप्शन डी है किसी के लिए खाना पकाना। ठीक है साथियों, अगर आप जान रहे हैं तो जरूर इसका कमेंट कीजिएगा, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। साथियों इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो मेरा सी नंबर हो जाएगा, किसी षड्यंत्र की तैयारी करना, सी जो है मेरा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट है, अंडे सेना मुहावरे का अर्थ है। अंडे सेना मुहावरा का अर्थ है साथियों ऑप्शन ए मुर्गी का चूजों के ऊपर बैठना, ऑप्शन बी है स्वावलंबी होना, ऑप्शन सी है स्वार्थ सिद्ध करना, ऑप्शन डी है घर में बेकार बैठना। साथियों मेरा करेक्ट आंसर होगा सी नंबर स्वार्थ सिद्ध करना, सी नंबर मेरा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है साथियों, नेक्स्ट है पो बारह होना। पो बारह होना मुहावरे का अर्थ है साथियों ऑप्शन ए है वसंत ऋतु का आगमन, ऑप्शन बी है भाग जाना, ऑप्शन सी है अत्यधिक लाभ होना, ऑप्शन डी है वर्ष भर काम करना, वर्ष भर काम करना। साथियों इसका जो करेक्ट आंसर होगा मेरा सी होगा करेक्ट, अत्यधिक लाभ होना, सी नंबर मेरा करेक्ट आंसर है। ठीक है साथियों, नेक्स्ट है घुटने टेकना मुहावरे का अर्थ है, ऑप्शन बी है, सॉरी साथियों ऑप्शन ए है घुटने में दर्द होना, ऑप्शन बी है दुखी होना, ऑप्शन सी है हार मान लेना, ऑप्शन डी है विजय प्राप्त करना। घुटने टेकना का अर्थ है साथियों हार मान लेना, सी नंबर मेरा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ता का अर्थ है, अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ता साथियों का इस क्वेश्चन का मुहावरा का क्या अर्थ है आपको बताना है। तो ऑप्शन ए है साथियों एक चना किसी काम का नहीं, ऑप्शन बी है एक चना शक्तिहीन होता है, ऑप्शन सी है अकेला शक्ति अकेला व्यक्ति शक्तिशाली नहीं होता है, ऑप्शन डी है एक चने से भूख नहीं मिटती। साथियों अब इसका जो सवाल है कि अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ता, तो इसका जो आंसर होगा साथियों करेक्ट होगा सी नंबर, अकेला व्यक्ति शक्तिशाली नहीं होता है, सी नंबर मेरा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है कान का सच, कान का कच्चा होना मुहावरे का अर्थ है, कान का कच्चा होना मुहावरे का अर्थ है साथियों ऑप्शन ए है बहरा होना, ऑप्शन बी है सुनी सुनाई बातों पर विश्वास करना, ऑप्शन सी है सभी पर अविश्वास करना, ऑप्शन डी है कम सुनाई देना। साथियों इसका जो करेक्ट आंसर होगा मेरा बी होगा, सुनी सुनाई बातों पर विश्वास करना, बी नंबर मेरा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है जूतम फेजार मुहावरे का अर्थ है, जूतम फेजार मुहावरे का अर्थ है ऑप्शन ए है लड़ाई झगड़ा होना, ऑप्शन बी है लूट मचाना, ऑप्शन सी है छीना झपटी करना, ऑप्शन डी है किसी वस्तु की बहुतायता। तो साथियों इसका करेक्ट आंसर है मेरा ए होगा, लड़ाई झगड़ा होना, मतलब जूतम पेजार मुहावरा का अर्थ है लड़ाई झगड़ा होना, ए जो मेरा है करेक्ट आंसर है। ठीक है साथियों, नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट है साथियों बांझ क्या जाने प्रसव की पीड़ का अर्थ, बांझ जो है साथियों क्या जाने प्रसव की पीड़ का अर्थ, ऑप्शन ए है दूसरों का दुख दर्द नहीं समझना, ऑप्शन बी है सहानुभूति नहीं दिखाना, ऑप्शन सी है संतानहीन होना, ऑप्शन डी है जिन पर बीतती है वही जानता है। ठीक है साथियों कि बांझ क्या जाने प्रसव की पीड़ का अर्थ, तो साथियों इसका जो करेक्ट आंसर होगा मेरा डी नंबर हो जाएगा, जिस पर बीतती है वही जानता है, डी जो है मेरा साथियों करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट है कार्य करने के बाद उसके बारे में जांचना का अर्थ वाली कहावत है। ऑप्शन ए है साथियों सांप निकलने पर लकीर पीटते रहना। ऑप्शन बी है पानी पीकर जाति पूछना। ऑप्शन सी है अब पछताए होते क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। साथियों अब इसका जो सवाल है कि कार्य करने के बाद उसके बारे में जांचना का जो कहावत है साथियों, क्या बोला गया है कि पानी पीकर जाति पूछना। बी जो है साथियों मेरा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट सवाल है आंखें फेर लेना का अर्थ है। आंखें फेर लेना का अर्थ क्या है? ऑप्शन ए है दूसरी तरफ देखना। ऑप्शन बी है किसी और की चाहत। ऑप्शन बी है, ऑप्शन सी है साथियों उदासीन हो जाना, प्रतिकूल हो जाना। ऑप्शन डी है नाराज हो जाना। सवाल है साथियों आंखें फेर लेना का जो मुहावरा का जो अर्थ होगा वो होगा मेरा उदासीन हो जाना। सी जो है मेरा साथियों करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है पारा उतारना मुहावरे का अर्थ है। पारा उतारना मुहावरे का अर्थ है साथियों ए नंबर तापमान कम होना। ऑप्शन बी है क्रोध कम होना। ऑप्शन सी है बुखार उतारना। ऑप्शन डी है सर्दी पड़ना। साथियों पारा उतारना मुहावरा का अर्थ है साथियों बी क्रोध कम होना। बी मेरा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है कोयले की दलाली में हाथ काला का अर्थ क्या है? ऑप्शन ए है साथियों कोयले का व्यापार मत करो। ऑप्शन बी है कोयले की दलाली में हाथ गंदे हो जाते हैं। ऑप्शन सी है दलाली नहीं करनी। ऑप्शन डी है खराब काम का परिणाम भी खराब हो जाता है। डी जो है मेरे साथियों वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, खराब काम का परिणाम भी खराब हो जाता है। डी जो है मेरा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों अधोलिखित लोकोक्ति का सही अर्थ बताइए। आए थे हरिभजन को ओटने लगे कपास। आए थे हरिभजन को ओटने लगे कपास। ऑप्शन है साथियों धर्म के नाम पर व्यापार करना। ऑप्शन बी है पवित्र जगहों का दुरुपयोग करना। ऑप्शन सी है बड़ा लक्ष्य निर्धारित करके छोटे कार्यों में लग जाना। ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। साथियों करेक्ट आंसर जिसका होगा मेरा सी नंबर, बड़ा लक्ष्य निर्धारित करके छोटे कार्यों में लग जाना, सी मेरा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है ना नो मन तेल, ना नो मन तेल होगा ना राधा नाचेगी। साथियों बहुत अच्छा है कि ना नो मन तेल होगा ना राधा नाचेगी का भाव का अर्थ है ऑप्शन ए है साथियों काम ना करने का बहाना बनाना। ऑप्शन बी है खूब काम करना। ऑप्शन सी है काम से दिल उबन उबाना। ऑप्शन डी है काम में आलस्य करना।
ना नौ मन तेल होगा ना ना, ना राधा नाचेगी। साथियों इसका जो करेक्ट आंसर होगा डी होगा, काम में आलस्य करना, डी जो है मेरा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों ओधी खोपड़ी। ओधी खोपड़ी मुहावरे का अर्थ है, ऑप्शन ए है मूर्ख होना, ऑप्शन बी है कुछ निर्णय ना हो पाना, ऑप्शन सी है कि कर, कि कर्तव्य मूड होना, ऑप्शन डी है झगड़ालू होना। साथियों ओधी खोपड़ी होना का अर्थ है साथियों मूर्ख होना, ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा कि मूर्ख होना करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है निम्नलिखित में लोकोक्ति कौन है? ऑप्शन ए है आसमान पर थूकना, ऑप्शन बी है उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, ऑप्शन सी है गुल्लर का फूल होना, ऑप्शन डी है कोण में खाज होना। साथियों निम्नलिखित में लोकोक्ति का जो अर्थ बताना है साथियों मेरा हो जाएगा बी नंबर, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, बी जो है मेरा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल बहुत अच्छा सवाल है साथियों कि बाधा डालना मुहावरे का अर्थ है। बाधा डालना मुहावरे का अर्थ क्या है? ऑप्शन ए है पाला पड़ना, ऑप्शन बी है रोड़ा रोड़ा अटकना, ऑप्शन सी है वर्षा बरस बरस पड़ना, ऑप्शन डी है साथियों दांतों में जीभ होना। साथियों बी मेरा करेक्ट हो जाएगा, रोड़ा अटकना, बी जो है मेरा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है साथियों, बढ़ते नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट है साथियों गद्दे मुर्दे उखाड़ना का अभिप्राय है। ऑप्शन ए है व्यर्थ श्रम करना, ऑप्शन बी है कब्रिस्तान में शरारत करना, ऑप्शन सी है अंतिम संस्कार करना, ऑप्शन डी है पुरानी बातों को दोहराना। साथियों गद्दे मुर्दे उखाड़ना का अभिप्राय है पुरानी बातों को दोहराना, डी जो है मेरे साथियों करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है अवसर का लाभ उठाने के लिए उपयुक्त है। अवसर का लाभ उठाने के लिए उपयुक्त है। ऑप्शन ए है बहती गंगा में हाथ धोना, ऑप्शन बी है आकाश पताल एक करना, ऑप्शन सी है फूले ना समान फूले ना समाना, ऑप्शन डी है अंगारों पर पैर रखना। साथियों अवसर का लाभ उठाने के लिए उपयुक्त है साथियों मेरा हो जाएगा ए नंबर करेक्ट आंसर, बहती गंगा में हाथ धोना, ए मेरा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है साथियों, बढ़ते नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट सवाल है भीगी बिल्ली होना का अभिप्राय है। ऑप्शन ए है भीग जाना, ऑप्शन बी है बिल्ली की आवाज निकालना, ऑप्शन सी है डर जाना, ऑप्शन डी है सर्दी लग जाना। <clears throat> साथियों इसका जो करेक्ट आंसर होगा मेरा हो जाएगा सी नंबर, डर जाना। सवाल में दिया है भीगी बिल्ली होने का अभिप्राय साथियों, भीगी बिल्ली होने का अभिप्राय का जो अर्थ है साथियों मेरा हो जाएगा डर जाना, सी मेरा करेक्ट है। ठीक है साथियों, बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर।
नेक्स्ट है साथियों, मैं तुम सबको खूब समझाता हूँ, तू सब एक जैसे हो के लिए उपयुक्त है। ऑप्शन ए है चोर चोर मौसेरे भाई, ऑप्शन बी है एक ही थैले के चट्टे बट्टे, ऑप्शन सी है कैर बैर का संग, ऑप्शन डी है जैसे नागनाथ वैसे सांपनाथ। साथियों मैं सब, मैं तुम सबको खूब समझाता हूँ, तुम सब एक जैसे हो के उपयुक्त का जो अर्थ है साथियों बी नंबर मेरा करेक्ट है, एक ही थैले के चट्टे बट्टे, बी मेरा करेक्ट आंसर है। ठीक है साथियों, नेक्स्ट है चिकना घड़ा होना मुहावरे का सही अर्थ है। चिकना घड़ा होना मुहावरे का सही अर्थ है साथियों, ऑप्शन ए है चिकना चुपड़ा होना, ऑप्शन बी है समृद्ध होना, ऑप्शन सी है निर्लज्ज होना, ऑप्शन डी है मधुर भाषी होना। चिकना घड़ा होना मुहावरे का अर्थ है साथियों सी नंबर निर्लज्ज होना, सी जो है मेरे साथियों करेक्ट आंसर है। ठीक है साथियों, नेक्स्ट सवाल है और अंतिम सवाल है साथियों, कल मैं फिर आप लोग को मुहावरा करवाऊंगा। ये अंतिम पचासवां सवाल है। वो बारह होना मुहावरे का सही अर्थ है साथियों, ऑप्शन ए है सब तरह की सुख सुविधाओं का होना, ऑप्शन बी है उपद्रव्य होना, ऑप्शन सी है पलायन करना, ऑप्शन डी है प्रयासरत करना, प्रयासरत रहना। ठीक है साथियों, तो पो बारह होना मुहावरा का अर्थ है साथियों सही वो है मेरा ए नंबर सब तरह की सुख सुविधाओं का होना, ए मेरा करेक्ट आंसर है। ठीक है साथियों, तो वही मुहावरा का और कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बच-, बचा है साथियों, वो मैं कल आप लोग को प्रोवाइड जरूर करूंगा और परसों, परसों खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो कल भी मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।